नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है प्रॉपर्टी से रिलेटेड रहेगा और ये जो गुड लुकिंग एलिवेशन के साथ जो आप ये घर देख रहे हैं, टू स्टोरी मकान है ये, और जिसके डायमेंशन की अगर हम बात करें तो इस तरह से दोस्तों इसका जो फ्रंट है वो 24 फीट का है और जो इसका इस तरह से डेप्थ है इसका वो छप्पन फीट का है। दोस्तों, ये मकान हमारे पास अ, सेल के लिए आया हुआ है, बिकाऊ है ये मकान। और इसके लोकेशन की अगर हम बात करें तो देहरादून में विकासनगर में हेरिटेज के ठीक सामने Adarsh Colony में ये मकान बना हुआ है। तो कंप्लीट वॉक थ्रू के माध्यम से हम इस घर को देखने वाले हैं, तो वीडियो को आपको एंड तक देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर गेट के ठीक सामने आपको पार्किंग एरिया मिल जाएगा। यहाँ पर एक कार पार्किंग का एरिया मिल जाएगा। यहाँ पर आपका जो है कार खड़ी हो जाएगी, बड़ी कार खड़ी हो जाएगी। और स्कूटी वगैरह आप यहाँ पर जो फ्रंट में हमने यहाँ पे लाउन आपको मिलेगा, यहाँ पर आप जो है बाइक या स्कूटी वगैरह भी पार्क कर सकते हैं।
यहाँ पे ये क्या है? चल आराम से। ये क्या चीज़ है?
ठीक है,
यहाँ
यहाँ पे ये वो है
बाकी अगर हम स्क्वायर फीट में इसके घर की बात करें तो 1344 स्क्वायर फीट में दोस्तों ये बना हुआ है।
अच्छा। यहाँ से
उधर
और अगर वर्ग गज में इसकी हम बात करें तो ये लगभग आपका
आराम से है।
तेरह सौ चौवालीस डिवाइडेड बाई नौ आपका एक सौ उनचास यानी कि 150 वर्ग गज में ये बना हुआ है। इसमें ग्राउंड पर आपको टू BHK मिलेगा। ये आपका ड्राइंग था, यहाँ पर ये डाइनिंग एरिया है। ठीक है, एक बार ये दोबारा देख लीजिए, ये आपका ड्राइंग आपको इसमें मिलेगा। यहाँ पर जो ये एरिया आप देख रहे हैं जहाँ पे साईं बाबा जी का फोटो लगा हुआ है, ये जो एरिया है ये आपका डाइनिंग एरिया मिलेगा।
और ये आपका डाइनिंग है।
सामने किचन है, ओपन किचन दिया हुआ है और एक कॉमन टॉयलेट इसमें आपको देखने को मिलेगा आपके डाइनिंग से लगता हुआ।
नीचे दो बेडरूम एक किचन एक हो गया।
ठीक है, ये कॉमन टॉयलेट का डोर है, आप देख सकते हैं कॉमन टॉयलेट का डोर है और एक बेडरूम ये है आपका काफ़ी अच्छे साइज का।
ये आपका वॉश एरिया वॉश एक बेडरूम
और बैक साइड में भी दोस्तों वेंटिलेशन के लिए कुछ जगह छोड़ा गया है, तो वो भी मैं यहाँ पर आपको
पीछे थोड़ी सी जगह है।
चला जाऊँ?
दिखा देता हूँ। ठीक है, पीछे की साइड दोस्तों एक पब्लिक नाला भी जा रहा है, गोल जिसको बोलते हैं, सिंचाई के लिए, तो वो आपको बेनिफिट मिल जाएगा। वैसे जो है यहाँ पे जगह छोड़ा गया है अपने ही एरिया में।
ना तब करा ठीक है ना।
ठीक है, तो एक बेडरूम तो ये था, बाकी आप देख सकते हैं इसको।
मकान बनाया ना इसलिए आ गई ये।
आगे बढ़ते हैं यहाँ से। ठीक है, और एक बेडरूम ये था, इसके साथ अटैच वॉशरूम आपको देखने को मिल जाएगा।
इसको तो ये बेडरूम है।
सामने आपको डोर दिखाई दे रहा होगा।
इसके साथ एक अटैच वॉशरूम है ना?
ठीक है,
हाँ जी।
ठीक।
तो अब चलते हैं दोस्तों इसके फर्स्ट फ्लोर पर। ये आप, आपका स्टेयर है, यहाँ से हम ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो ग्राउंड हमने देख लिया था, यहाँ से हम ये पार्किंग एरिया एक बार दोबारा से आप देख सकते हैं। फर्स्ट फ्लोर पर चलते हैं, सीढ़ी से हम ऊपर चलेंगे यहाँ पर। और सीढ़ी की चौड़ाई लगभग साढ़े तीन फीट ये रखी गई है, बाकी आप देख सकते हैं। और फर्स्ट फ्लोर पर आपको एक खूबसूरत सा यहाँ पर जो है एक आपको बालकनी टाइप का यहाँ पर देखने को मिलेगा, जहाँ से आप एलिवेशन का जो है नज़ारा ले सकते हैं, बाहर देख सकते हैं। यहाँ सर आप देख सकते हैं, आपको पूरा दिख जाएगा, ठीक है। और ये हमारा एंट्रेंस होगा यहाँ से, ठीक है। ये ऊपर जाने के लिए सीढ़ी, आपके छत पे जाने के लिए। तो चलिए फर्स्ट फ्लोर पर एंटर करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे एंटर करते ही आपको यहाँ पर डाइनिंग एरिया मिल जाएगा, डाइनिंग या फिर आपका फैमिली लाउंज एरिया।
लिविंग एरिया है।
और ऊपर आपको तीन बेडरूम मिल जाएंगे, या फिर आप एक को इसी को ड्राइंग के ऊपर जो बेडरूम बना है ये वो बेडरूम है, इसको आप चाहो तो ड्राइंग भी बना सकते हो। बाकी यहीं पर एक कॉमन टॉयलेट जैसे नीचे था, एक कॉमन टॉयलेट आपको यहीं मिल जाएगा, ठीक है।
बेडरूम भी है ना?
बाहर आपके डाइनिंग में एक बेडरूम ये हो गया, जैसा नीचे था वैसे ही ऊपर, ठीक है।
इसके साथ अटैच वॉशरूम है ना?
इसमें भी वेंटिलेशन के लिए पीछे जो है जगह छोड़ा गया है, बालकनी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
इस वाले के साथ भी है?
देख सकते हैं आप यहाँ पर, ठीक है, ये बालकनी है। और बाकी आप यहीं पर, ठीक है, ये आपका कॉमन वॉशरूम था यहाँ पर हमारा, इसको मैं दिखा नहीं पाया हूँ।
इस वाले के किसके साथ अटैच? अच्छा इसके साथ अटैच। अच्छा कॉमन है। लिविंग एरिया में।
इसी में आपको ये एक सामने किचन भी दिया गया है, ठीक है।
और यहाँ तो नहीं है कोई कॉमन वॉशरूम।
ये तो हमारा ड्राइंग था, मैंने आपको दिखा दिया था। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा घर है। और यहाँ से भी दोस्तों एक आपका बालकनी में जाने के लिए यहाँ से जहाँ से दीदी हमारा ये दरवाज़ा खोल रही है, यहाँ से भी अपने बालकनी में एंटर कर सकते हैं। एक और बालकनी है सेपरेट इस वाले रूम के साथ, देख सकते हैं आप, ठीक है।
मुझे भी थोड़ी शर्म सी आ रही है।
एक सामने था बालकनी, एक ये हो गया बालकनी। तो इस तरह से आपको इस रूम के साथ भी बालकनी देखने को मिल जाएगा। और एक बेडरूम आपको ये किचन हो गया, ओपन किचन दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है, जैसा ग्राउंड पर नीचे था, ठीक है।
यहाँ पे क्या था ये? और एक बेडरूम ये जैसा नीचे था ना वैसे ही ऊपर, इसके साथ अटैच वॉशरूम था।
और एक बेडरूम ये इसके साथ अटैच वॉशरूम आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से ये हमारा घर है जो कि हमारे Adarsh Colony में है।
और टेरेस।
बाकी कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमको कॉन्टैक्ट करके और डिटेल ले सकते हैं इसके प्राइस का, ठीक है। ऑनर का भी नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप डायरेक्टली उनसे भी बात कर सकते हैं, ठीक है। ये टेरिस है, टेरिस भी आपको मैं दिखा देता हूँ। टेरिस पे ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये छत का नज़ारा है, दोस्तों बाकी चीज़ें अगर हम बात करें इस घर के नियरेस्ट आपको स्कूल वगैरह हो गया, हॉस्पिटल वगैरह, और जो हाईवे है वो 200-300 मीटर की दूरी पर आपको हाईवे मिल जाएगा।
दूसरा बना रखा है यहाँ पे।
हेरिटेज आपने देखा ही होगा विकास नगर में, तो वहाँ से 200-250 मीटर अंदर ये आपको घर मिल जाएगा, ठीक है। और ऊपर एक पेंट्री टाइप भी दिया हुआ है, देख सकते हैं आप यहाँ पे,
अच्छा पेंट्री है ना।
ठीक है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।